kamayee vali thaili। अगर अभी तक किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। केशव और जानकी के एक ही संतान थी और वह था उनका बेटा चंद्रसेन। वह बुद्धिमान तो ही बल्कि आलसी भी था। इस वजह से हर तरफ उसकी बदनामी फैल रही थी। जानकी का निकट रिश्तेदार सूर्यदेव उनके घर आया था। वह अपनी बेटी पार्वती का विवाह उसके साथ करना चाहता था। सूर्यदेव की बात सुनकर चंद्रसेन को थोड़ी देर के लिए कुछ नहीं सूझा। फिर उसने अपने मन की बात प्रकट कर ही दी। क्षमा कीजिए, मैं आपकी बेटी से शादी नहीं कर सकता, क्योंकि मैं रामराज की बेटी मालती से शादी करना चाहता हूँ। रामराज उस गांव का बड़ा रईस था और उसकी बेटी मालती अपने सौंदर्य के लिए विख्यात थी। चंद्रसेन के मुंह से मालती का नाम सुनकर सूर्यदेव तो हैरान हुआ ही, चंद्रसेन के माता-पिता भी हैरान रह गए। चंद्रसेन ने कहा, रामराज को मनाना मैं जानता हूँ, इसलिए मैं अपार धन दौलत कमाऊंगा। कार्तिक के महीने में यहाँ महर्षि शिवानंद स्वामी पधारते हैं। मैं उनसे अनुरोध करूँगा कि वह मेरा भाग्य बांचे। और यह कहकर चंद्रसेन वहाँ से चल दिया। गांव में शिवानंद स्वामी पधार चुके थे। चंद्रसेन ने उनसे भेंट की और अपने मन की इच्छा उनके सामने प्रकट की। स्वामी जी ने उसे एक सफ़ेद थैली दी और उससे बोले, इस थैली में हाथ डालकर देखो। चंद्रसेन ने उस थैली में अपना हाथ डाला और फिर उसे बाहर निकाला। उसे यह देखकर हैरानी हुई कि उसके हाथ में सोने के कुछ सिक्के थे। वह बहुत खुश हुआ और खुशी के उसी झोंके में बोला, स्वामी जी, आपने मुझे योग्य समझकर ही यह थैली मुझे दी है ना, क्या यह सही है? शिवानंद स्वामी को चंद्रसेन की बात पर हंसी आ गई। उन्होंने कहा, अगर तुम ऐसा ही सोच रहे हो तो मुझे यह भी बता दो कि तुम्हारी वह योग्यता है क्या? चंद्रसेन ने बिना किसी संकोच के उत्तर दिया, क्या मेरी नेकी मेरी योग्यता नहीं? तो तुम यह कहना चाहते हो कि संसार के हर एक नेक व्यक्ति बिना परिश्रम किए वैभव के लिए योग्य हो जाता है? स्वामी जी ने प्रश्न किया। उत्तर में चंद्रसेन बोला, नेकी के साथ साथ सतर्कता और वीरता की भी आवश्यकता होती है। मैं इन सबके बल पर अपने परिवार को तो खुश रखूंगा ही, साथ ही राजा विक्रमार्क की तरह जिसके पास कामधेनु और कल्पवृक्ष रहते थे, मैं सामान्य जन की भी सेवा किया करूंगा। शिवानंद स्वामी को चंद्रसेन की मासूमियत पर दया आ गई। उन्होंने कहा, जब तुम अपनी तुलना राजा विक्रमार्क से कर रहे हो तो उससे एकदम स्पष्ट हो जाता है कि तुम कितने अबोध हो।
मेरे हिसाब से तुम एक पखवाड़े के भीतर ही यह थैली मुझे लौटाने पर मजबूर हो जाओगे। उस समय मैं तुम्हें यहाँ से पचास कोस दूर शांतिवन में मिलूंगा। अगले दिन यह बात सबको पता चल गया कि चंद्रसेन को शिवानंद स्वामी ने एक अद्भुत थैली प्राप्त हुई है। चंद्रसेन का एक मित्र कमलकांत तो यह सुनते ही उसके पास दौड़ा चला आया और चंद्रसेन का यशोगान करते हुए बोला, चंद्रसेन, मेरी पत्नी एक अरस से मुझसे एक हीरों का हार मांग रही है। तुम मुझ पर कृपा करो और मेरी पत्नी की यह इच्छा पूरी करने में मेरी मदद करो। कमलकांत के अलावा और भी कई लोग चंद्रसेन के पास आए और अपनी ज़रूरतें उसके सामने रखकर उससे पैसों की मांग करने लगे। मांगने वालों की यह संख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। एक दिन चंद्रसेन ने अपने मित्रों कमलकांत और नरसिंह को रामराज के यहाँ भेजा ताकि वे उसके मन की बात उस तक पहुँचा दें। चंद्रसेन के मित्र रामराज के यहाँ गए और वहाँ से लौट भी आए। रामराज ने उन्हें जो उत्तर दिया था उससे चंद्रसेन की आंखें खुल गई। रामराज का कहना था, मैं अपनी बेटी का विवाह किसी पैसे वाले के साथ करने की नहीं सोच रहा। मैं तो अपनी बेटी का रिश्ता किसी महान व्यक्ति के साथ कराना चाहता हूँ। पैसे की मेरे पास कोई कमी नहीं है। बेशक तुम्हारे मित्र के पास एकाएक काफ़ी पैसा आ गया है, लेकिन मेरी नज़रों में वह कुछ भी नहीं। उसके पास अपना व्यक्तित्व कहाँ है। व्यक्तित्व से ही किसी व्यक्ति को सही प्रतिष्ठा मिलती है। यदि कोई धन कमाना चाहता है तो उसे अपनी शारीरिक तथा मानसिक शक्ति के बलबूते पर कमाना चाहिए। ऐसे ही ऊपर से टपक पड़ने वाले धन से किसी का व्यक्तित्व नहीं बनता। रामराज का उत्तर पाकर चंद्रसेन के मन में हड़कंप मच गया। उसके पांव तले से जमीन खिसक गई। चंद्रसेन की आंखें खुल गई। वह अपनी माँ के पास गया और कहा, माँ, तुम जैसा कहोगी मैं वैसा ही करूँगा। मैं पार्वती से ही शादी करूँगा। तुम इसके लिए प्रबंध करना शुरू करो। मैं अभी सीधे शिवानंद स्वामी के यहाँ शांतिवन जा रहा हूँ और उनके दर्शन करके लौटूंगा। बेटे की बात सुनकर माँ आश्चर्य में पड़ गई। बोली, शांतिवन जाने की क्या आवश्यकता है बेटा? मुझे अब स्वामी जी की इस थैली की ज़रूरत नहीं है। यह मैं उन्हें लौटा दूंगा। भविष्य में मैं ईश्वर द्वारा दी गई दिमाग रूपी थैली को उपयोग में लाऊंगा।